प्रिय युवा साथियों, जय हिंद। एक खुश खबर है, मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री युवा इंटर्नशिप योजना लागू की गई। उसके अंतर्गत मुख्यमंत्री जनसेवा मित्रों के तौर पर फरवरी मार्च 2023 में चयन की प्रक्रिया संपन्न की गई और सैकड़ों जनसेवा मित्र मध्यप्रदेश में इस समय कार्य भी कर रहे हैं। चयन की प्रक्रिया के उपरांत यह पाया गया कि अधिकांश जिलों में कुछ रिक्तियाँ शेष रह गई हैं। जो शेष रह गई रिक्तियाँ हैं, यानी खाली रह गए पद हैं, उन पर भरने के लिए, उन पर फिर से जनसेवा मित्रों का चयन करने के लिए एक बार पुनः प्रक्रिया प्रारंभ हुई है। यदि आप पिछली प्रक्रिया में वंचित रह गए तो आपके पास एक मौका और है, आप आवेदन कर सकते हैं और पात्र पाए जाने पर चयन के पश्चात कार्य कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको वही महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध कराने जा रहे हैं। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए। साथियों, अगर आप इस अवसर का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपके पास आवेदन करने के लिए मुश्किल से दो दिन का समय बचा है। आज 4 अप्रैल है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 अप्रैल यानी परसों तक ही आपको आवेदन करना है और 6 अप्रैल दोपहर 2 बजे तक ही आपको आवेदन करने का समय मिला है। 8 अप्रैल को आपका इंटरव्यू हो जाएगा और आपके चयन की प्रक्रिया 8 अप्रैल को संपन्न कर ली जाएगी और एक दो दिन में उसका रिजल्ट घोषित हो जाएगा और आप कार्य करना प्रारंभ कर देंगे। आ, इस पद के लिए आवेदन कहाँ करना है तो प्रत्येक जिला मुख्यालय पर जहाँ कलेक्ट्रेट कार्यालय होता है वहाँ पर सी एम फेलो नाम के एक अधिकारी होते हैं। आपको उनके कार्यालय में संपर्क करना है या जिला कलेक्ट्रेट में वो जहाँ पर उपलब्ध होते हैं वहाँ पर आपको पहुँचना है। वो आपको एक फॉर्म उपलब्ध कराएँगे, उस फॉर्म को भरना है और साथ ही साथ में आवश्यक डॉक्यूमेंट उसके साथ लगा देना है और फॉर्म जमा कर देना है। यदि आप निर्धारित योग्यताएँ पूर्ण करते होंगे तो आपको इंटरव्यू के लिए बुला लिया जाएगा। इंटरव्यू में और साथ में पिछली बार एक लिखित परीक्षा भी हुई थी, तो लिखित परीक्षा और इंटरव्यू की प्रक्रिया पूर्ण करने के पश्चात यदि आप योग्य पाए जाते हैं तो आपका चयन कर लिया जाएगा। इस संबंध में आप जानना चाहते होंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और इसकी विस्तृत जानकारी कहाँ से प्राप्त होगी, तो चलिए मेरे सामने कंप्यूटर स्क्रीन पर एक विस्तृत पीडीएफ ओपन हुई रखी है, मैं उसके आधार पर आपको बताने का प्रयास करता हूँ। क्या मध्य प्रदेश के सभी जिलों में इसके लिए काम करने के लिए अवसर मिलेगा, उसकी भी बात करेंगे हम। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस पद पर कार्य करने के लिए योग्यताएँ कौन-कौन सी होनी चाहिए। सबसे पहली योग्यता तो यह है कि आप जिस जिले के लिए आवेदन कर रहे हैं उस जिले के आप मूल निवासी हों। दूसरा, आपने शैक्षणिक सत्र 2020 से लगाकर 2022 के दौरान अपनी स्नातक या स्नातकोत्तर की परीक्षा पास की हो, यानी 20, 21, 22 इन सत्रों में आप या तो B A B com B S C हुए हों या M A M com M S C हुए हैं। यूजी या पीजी किए हुए आपको दो वर्ष से अधिक का समय नहीं हुआ हो। उसके पश्चात आपको कम से कम साठ प्रतिशत अंक या तो स्नातक में या स्नातकोत्तर में मिले हों। साठ प्रतिशत से कम अंक पाने वाले युवाओं को आवेदन करने का अधिकार नहीं होगा। आपकी आयु 18 वर्ष से 29 वर्ष के बीच में होना चाहिए। एक अप्रैल 2023 को आप कम से कम 18 साल के हों या अधिक से अधिक 29 वर्ष के हों, इसको ध्यान रखिए। आयु सीमा का पार करके आप इसके लिए आवेदन करते हैं तो अपात्र घोषित हो जाएँगे। साथ ही साथ विकास आधारित योजनाओं के लिए जमीनी स्तर पर स्तर पर यदि आपको फिर से बोल रहा हूँ, साथ ही साथ विकास आधारित योजनाओं के लिए यदि आपके पास जमीनी स्तर पर कार्य करने का कोई अनुभव होगा तो आपको प्राथमिकता दी जाएगी। स्थानीय भाषा की समझ आपको होनी चाहिए, क्योंकि गाँवों में जाकर आपको कार्य करना होगा। कंप्यूटर की जानकारी यदि आपको है और आप वर्ड तथा एक्सेल को आप चला लेते हैं तो यह आपकी अतिरिक्त योग्यता मानी जाएगी और आपको प्राथमिकता दी जाएगी। इस तरह से ये योग्यता है। अब आप जानना चाहेंगे कि मध्य प्रदेश में क्या सभी जिलों में पद रिक्त है? नहीं, परंतु अधिकांश जिलों में कुछ विकास खंडों में पद रिक्त हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर नीमच में पाँच रिक्तियाँ हैं, नीमच विकास खंड में तीन और मनासा में दो, अलीराजपुर में बहुत ज्यादा है, बत्तीस रिक्तियाँ हैं, भाबरा में दस, जोबट में चार, कट्ठीवाड़ा में एक, सोंडवा में छह, उदयगढ़ में ग्यारह। अनूपपुर में कुल तीन वैकेंसी है जो पुष्पराजगढ़ विकासखंड में है। बालाघाट की बात करें तो पच्चीस है, जिसमें बैहर में नौ, किरनापुर में दो, लांजी में बारह और पारसवाड़ा में एक और वारासिवनी में एक वैकेंसी है। बड़वानी जहाँ से रहकर ये वीडियो बनाया जा रहा है उस जिले में भी छह वैकेंसी है, निवाली में एक, पानसेमल में तीन और ठीकरी में दो पद खाली हैं। बैतूल में चार हैं, जिसमें से एक चिचोली में है और तीन शाहपुर में है। भिंड में तीन है और तीनों ही मेहगांव विकासखंड में है। बुरहानपुर में बारह है, बुरहानपुर में बुरहानपुर विकासखंड में सात और खकनार में पांच। छतरपुर में छह है, जिसमें बिजावर में दो और बक्सवाह में दो और छतरपुर में दो वैकेंसी शामिल है। छिंदवाड़ा में बहुत ज़्यादा है, कुल इक्यावन वैकेंसी यहाँ बताई जा रही है, जिसमें से अमरवाड़ा में आठ है, बिछुआ में चार है। आ, इसके बाद ये जो नाम है ये चौराई है, उसमें एक है, फिर हराई में ग्यारह है, उसके बाद नाम थोड़ा पढ़ने में दिक्कत हो रही, मोहखेड़ में सात है और पांडुरना में एक है, परसिया में छः है और तमिया में तेरह है। इस तरह से बहुत ज़्यादा वैकेंसी छिंदवाड़ा में दिखाई दे रही है। दमोह में कुल चार हैं, जिसमें से चारों ही तेंदुखेड़ा विकासखंड में है। देवास में इक्कीस है, बागली पाँच, देवास दस, कन्नौद दो और उसके बाद टोंक खुर्द में चार हैं। धार में चौबीस हैं, बदनावर एक, डही चार, मनावर सात, नालछा एक और निसरपुर में सबसे ज़्यादा ग्यारह वैकेंसी है। डिंडोरी में अठारह वैकेंसी है, जिसमें से दो अमरपुर, नौ आपके करंजिया, चार मेहंदावानी और एक वैकेंसी समनपुर में है। गुना में पाँच हैं, जिसमें अरोन में दो और बमोरी में तीन हैं। ग्वालियर में चौदह हैं, जिसमें से भितावर में पाँच, घाटी गांव में चार और मुरार में पाँच है। हरदा में पाँच हैं, जिसमें से हरदा में एक और खिकरिया में चार वैकेंसी हैं। और हम आगे देखते हैं, कुछ जिले और बचे हैं जहां वैकेंसीज हैं। इंदौर की बात करें तो उन्नीस हैं, महू में दस और सावनेर में नौ, जबलपुर में बारह है, जबलपुर में दो और उसके बाद कुंडम में एक, शाहपुरा में पाँच और शिहोरा में चार। झाबुआ में नौ वैकेंसीज बाकी हैं। झाबुआ विकासखंड में एक, मेघनगर में नौ, रामा में एक और राणापुर में एक। तो इस तरह से टोटल में यहाँ कहीं प्रिंटिंग मिस्टेक दिखाई दे रही है। अगर मेघनगर में नौ है तो ये टोटल हो जाएंगी बारह, या फिर मेघनगर में ये संख्या छः हो सकती है। यह जो वैकेंसी छपी हुई है उसमें इस तरह की विसंगति दिखाई देती है। कटनी में पाँच हैं, जिसमें से रीथी में चार हैं और दूसरा जो एक विकासखंड है वह है विजय राघवगढ़, विजय राघवगढ़ में एक है। उसके बाद खंडवा में आठ है, जिसमें से बालादी में पाँच है और खंडवा में तीन है। खरगोन में चार है, जिसमें से भगवानपुरा में तीन और गोगावा में एक है। मंडला में तीस हैं, बहुत ज़्यादा। कौन कौन से विकासखंड हैं जिसमें है तो बिजडांडी में पाँच है, उसके बाद ये नाम पढ़ने में दिक्कत हो रही है, घुघरी में दस हैं, मवाई में दो हैं, नैनपुर में नौ हैं और नारायणगंज में चार हैं। मंदसौर में सात हैं और सातों के सातों भानपुरा विकासखंड में है। मुरैना में तीन है और तीनों की तीनों जो है वो पहाड़गढ़ में है। नर्मदापुरम यानी जिसको हम होशंगाबाद कहा करते थे किसी ज़माने में, नर्मदापुरम में कुल बारह है, जिसमें से केसला में सात, नर्मदापुरम में दो, पिपरिया में दो और सुहागपुर में एक है।
नरसिंहपुर में कुल एक रिक्ति बाकी है और यह एक रिक्ति जिस विकासखंड में है उसका नाम है छवारपथा, एक है वहाँ पर। निवारी जिले में चार वैकेंसी हैं, चारों निवारी विकासखंड में है। रायसेन में तीन है, जिसमें से सांची में दो है और उदयपुर में एक है। सागर में पाँच हैं, जो दियोरी में एक है, उसके बाद राहतगढ़ में दो है और सागर में दो है। सतना में एक है और सतना जिले के नागौद विकासखंड में एक वैकेंसी है। सीहोर की बात करें तो ग्यारह है, जिसमें से आठ इच्छावर में है और तीन नसरुल्लागंज में है। सिवनी में पाँच है, जिसमें से दो धनौरा में है और तीन कुरई में है। उसके बाद आप आगे बढ़िए तो श्योपुर में पहुंचिए। श्योपुर में एक है और श्योपुर विकासखंड में ही है। शिवपुरी में एक है जो नरवर विकासखंड में है। सीधी में दो हैं जो कुसमी विकासखंड में है। इसके अलावा सिंगरौली में तीन हैं जो देवासर विकासखंड में है। उज्जैन में आठ है, घटिया विकासखंड में है, आठों वैकेंसी है। और विदिशा में अगर हम बात करें तो बसोदा में एक वैकेंसी है। इसका एक फार्म है बहुत सरल, जिसमें आवेदक का नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि एक अप्रैल 2023 को आयु, लिंग पुरुष महिला, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, विवाहित हैं क्या विकलांग हैं, श्रेणी लिखना है, समग्र आईडी नंबर, आधार कार्ड नंबर, वर्तमान निवास का पता, पिन कोड, ग्राम पंचायत वार्ड नंबर, गांव शहर, स्थायी निवास का पता, वर्तमान पते के समान हो तो हाँ लिख देना है, स्थायी निवास के जिले का नाम, स्थायी निवास के विकासखंड का नाम, क्या आपके पास स्मार्टफोन है, क्या आपके पास स्वयं का वाहन है, क्या आपके पास पिछला कार्य अनुभव है, संगठन का नाम, पद, कार्य की अवधि। शैक्षणिक योग्यता बतानी है दसवीं की, बारहवीं की, स्नातक की, स्नातकोत्तर की। इसके अलावा कोई अन्य योग्यता हो जैसे कंप्यूटर आदि की, वो लिखना है। बहुत सरल सा फॉर्म है, आप पाँच मिनट में भर देंगे, जो आपको मुख्यमंत्री फेलो के पास मिल जाएगा। क्या क्या दस्तावेज लगाएंगे तो कक्षा दसवीं की अंक सूची, बारहवीं की अंक सूची, स्नातक अंतिम वर्ष की अंक सूची, स्नातकोत्तर अंतिम वर्ष की अंक सूची, समग्र आईडी, आधार कार्ड, मूल निवास प्रमाण पत्र, बैंक पासबुक की छाया प्रति, दो पासपोर्ट साइज नवीनतम फोटो, कार्य अनुभव प्रमाण पत्र यदि कोई हो, एनसीसी, एनएसएस, एनवाई की एपीजी में भागीदारी के प्रमाण पत्र, ये आप उसके साथ लगा देंगे। तो इस तरह से ये महत्वपूर्ण जानकारी थी। हम कोशिश कर रहे हैं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस पीडीएफ की लिंक भी आपको उपलब्ध करा दें। यदि हम और हमारी टीम इसमें सफल हो गई तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख लीजिएगा, एक लिंक दिखेगी, उसको क्लिक कर लीजिएगा और अगर वो ओपन हो जाती है तो आपका बहुत सारा काम हो जाएगा।
ये महत्वपूर्ण अवसर है, इसका लाभ उठा लीजिए। अगर आप चयनित हो जाते हैं तो चूंकि छह महीने के लिए कार्य होता है तो 31 जुलाई तक आपको यह अवसर मिलेगा, क्योंकि दो महीने ऑलरेडी कार्य करते हुए हो गए, चार महीने का आपको कार्य मिलेगा। आपको कितना मानदेय प्राप्त होगा? तो आठ हजार रुपया प्रति माह आपको मानदेय प्राप्त होगा। सरकार की योजनाओं को समझने और उसका लाभ जनता को दिलाने के लिए आपका अवसर प्राप्त होगा, आपका व्यक्तित्व विकसित होगा, आप बहुत सारा कौशल सीख सकेंगे, आपको एक प्रमाण पत्र भी प्राप्त होगा जो भविष्य में आपको काम आ सकेगा। महत्वपूर्ण जानकारी साझा करने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।